भाई, मम्मा सुबह से गई हुई है और अभी तक नहीं लौटी। हाँ लाली, मुझे पता है कि मम्मा अभी तक क्यों नहीं लौटी, फिर किसी मुसीबत में फंसे की मदद कर रही होंगी।
बच्चे यूं ही आपस में बातें कर ही रहे थे कि उनकी मम्मा रानी चिड़िया भी वहां पर पहुंच जाती है। रानी चिड़िया कुछ थकी थकी सी लग रही थी। वो आते ही अपने घोंसले में लेट जाती है।
मम्मा, क्या बात है, आज आपने आने में भी काफी देर कर दी और आप थकी थकी भी लग रही हैं। मम्मा, आपकी तबीयत तो ठीक है ना?
अपने बच्चों की बातें सुनकर रानी चिड़िया उनसे कहती है,
बच्चों, चमकीली तोती अकेले ही अपना घर बना रही थी तो मैंने घर बनाने में उसकी मदद कर दी, इसीलिए मुझे कुछ थकावट महसूस हो रही है, मैं आराम करना चाहती हूँ। मम्मा, हमने आपको कितनी बार समझाया है कि दूसरों के लिए खुद को तकलीफ मत दिया करें, मगर आप हमारी सुनती ही नहीं हैं। देखो लाली बेटा, वो मेरे दोस्त हैं, इसीलिए मैं उनकी मदद करती हूँ और मुझे ये विश्वास है कि कल को अगर मेरे ऊपर भी कोई मुसीबत आएगी तो यही दोस्त मेरी मदद जरूर करेंगे।
लाली अब बड़ी हो चुकी थी और वो अब काफी समझदार हो चुकी थी।
मम्मा, मैं आपसे छोटी जरूर हूँ, मगर मुझे ये बात अच्छी तरह पता है कि भले कितने ही अच्छे दोस्त क्यों ना हो, मुश्किल समय में कोई साथ नहीं देता और मुश्किल समय में आपको हमेशा अपने ही काम आते हैं। अच्छा अच्छा मेरी माँ, अब मैं किसी की भी मदद नहीं करूँगी, मुझे थोड़ी देर तुम दोनों आराम करने दो।
और दूसरी सुबह रानी और उसके बच्चे जंगल में दाना खाने जा रहे थे के रास्ते में उन्हें कल्लो कौवी बैठी हुई दिखाई देती है, जिसके सामने बहुत सी लकड़ियां पड़ी हुई थी।
क्या बात है कल्लो बहन, तुम कुछ परेशान लग रही हो। अरे वाह, सबकी मदद करने वाली बेवकूफ चिड़िया पहुंच गई। इसे मैं बेवकूफ बनाकर ये भारी लकड़ियां अपने घर तक उठवा कर जाती हूँ। वो रानी बहन, मेरा घर बिल्कुल टूट चुका है, इसीलिए मैं यह लकड़ियां काट रही हूँ, लेकिन अब मुझ में बिल्कुल भी हिम्मत नहीं कि मैं ये उठाकर अपने घर ले जाऊं। क्या तुम ये उठाकर मेरे घर ले चलोगी? हाँ हाँ कल्लो बहन, क्यों नहीं, मैं आपकी मदद जरूर करूंगी। ऐसा करें, आधी लकड़ियां आप उठाएं और आधी लकड़ियां मैं उठाकर चलती हूँ।
इतना कहकर रानी अपने बच्चों की तरफ देखती है।
मगर मम्मा, हमें बहुत भूख लगी है, चले पहले चलकर दाना खा कर आते हैं। बस बच्चों, थोड़ी ही देर लगेगी, मैं कल्लो आंटी के घर लकड़ियां पहुंचा कर आती हूँ।
इसके बाद रानी चिड़िया वो लकड़ियाँ लेकर कल्लो के साथ उसके घर चली जाती है।
रानी, तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया, वाकई में तुम बहुत अच्छी हो। कोई बात नहीं कल्लो बहन, अब मुझे जाना होगा, मेरे बच्चे भूखे हैं, मैं उन्हें कहीं से जाकर दाना खिला आऊं।
इसके बाद रानी बच्चों को दाना खिलाने ले आती है।
लो बच्चों, अब जी भर कर यहाँ से दाना खा लो, तुम तो खामखा ही गुस्सा कर रहे थे। नहीं मम्मा, आप हमारी माँ हैं और हम आप पर कभी भी गुस्सा नहीं कर सकते।
इसके बाद वो सब वहाँ से खूब पेट भरकर दाना खा लेते हैं। एक दिन रानी चिड़िया अपनी रसोई में खाना बना रही थी कि वहाँ पर पायल चिड़िया आ जाती है।
ये पायल बहन, तुम यहाँ क्या कोई मुझसे काम था? वो दरअसल रानी बहन, मेरे घर पर आटा खत्म हो चुका है, क्या तुम मुझे थोड़ा आटा दे दोगी? हाँ हाँ पायल बहन, क्यों नहीं, मैं तुम्हें अभी आटा देती हूँ।
और फिर इसके बाद रानी चिड़िया पायल को कुछ आटा दे देती है। एक दिन बहुत तेज तूफान आ जाता है। रानी चिड़िया कहीं से अपने घर को लौट रही थी कि अचानक ही एक पेड़ से एक शाख टूटकर रानी चिड़िया के पंख पर लगती है, जिससे रानी चिड़िया का पंख बुरी तरह से घायल हो जाता है। रानी चिड़िया की तबीयत अब कुछ बेहतर थी, मगर उसके पंख पर बहुत गहरी चोट लगी थी, जिसकी वजह से वो उड़ नहीं पा रही थी।
बच्चों, हम सब कल से भूख पर हैं और फल भी चीलों के इलाके में है, मैं तुम्हें वहाँ भी नहीं भेज सकती। तुम दोनों ऐसा करो कि कल्लू आंटी के घर जाकर उनसे कुछ खाने को ले आओ, वो तुम्हें कुछ ना कुछ जरूर दे देंगी।
कालू और कल्लो दोनों अपने घर में बैठे हुए थे।
कालू जी, बहुत ज्यादा फ्रूट खा लिया हमने तो, अब तो पेट में जगह ही नहीं बची, ये फ्रूट कल के लिए रख देते हैं।
हाँ कल्लो, कहीं कोई इतने सारे फल देख ना ले, मैं इसे जल्दी से छिपा देता हूँ।
कालू जी, सुना है चिड़िया का पंख टूट गया है।
हाँ कल्लो, तूफान में चिड़िया के पंख पर बड़ी गहरी चोट आई है और उसका पंख ठीक होने में बहुत दिन लग सकते हैं। तुम जाओ और जाकर उसे पूछ आओ।
ना बाबा ना, मैं नहीं जाऊंगी। अगर चिड़िया ने मुझसे कोई मदद मांग ली तो फिर मैं क्या करूंगी? जब वो ठीक हो जाएगी तब चली जाऊंगी उसे पूछने।
तुम ठीक कह रही हो कल्लो, मैंने तो ये सोचा भी नहीं था। वो कौवे आपस में बातें कर ही रहे थे कि वहाँ पर लाली और गुग्गू आ जाते हैं।
कवि आंटी, मुझे आपके पास मम्मा ने भेजा है। मम्मा के पंख पर चोट आ गई है, इसीलिए मम्मा दाना नहीं ला सकती। मम्मा ने कहा कवि आंटी से कुछ खाने को ले आओ। हाय हाय लाली बेटा, मेरी बहन रानी को क्या हुआ, मुझे तो पता ही नहीं। देखो बेटा, बुरा ना मानना, अगर मेरे पास कुछ को होता तो मैं तुम्हें ज़रूर देती। हम दोनों भी कल से भूख पर हैं। तुम्हारी मम्मा के और भी दोस्त हैं, जाकर उनसे कुछ खाने को मांग लो। चलो आंटी, हम आपसे भीख मांगने नहीं बल्कि मदद लेने आए हैं। अच्छा, हम जाते हैं।
इसके बाद लाली और गुग्गू रानी चिड़िया के दूसरे दोस्तों के पास जाते हैं, मगर कोई भी उन दोनों की मदद नहीं करता। इसके बाद वो दोनों भाई बहन एक पेड़ पर आकर बैठ जाते हैं।
भैया, मम्मा के तो सब दोस्तों ने मदद करने से इनकार कर दिया, अब हम क्या करें? मम्मा कल से भूख पर हैं और उनकी तबीयत भी खराब है। अगर हम उनके लिए कुछ खाने को ना ले गए तो उनकी तबीयत और भी खराब हो सकती है। लॉली, तो फिर अब हम क्या करें? हम अपनी मम्मा को भूख पर नहीं देख सकते। गुग्गू भाई, तो इसका एक ही हल है कि हमें अपनी जान खतरे में डालकर चीलों के इलाके से मम्मा के लिए फल लाने होंगे।
इसके बाद वो दोनों भाई बहन उड़ते हुए चीलों के इलाके तक पहुंच जाते हैं।
लॉली बहन, वो रहा, वो रहा फलों का बाग और हमारी किस्मत अच्छी है, यहाँ पर कोई भी चील दिखाई नहीं दे रही। हम जल्दी से कुछ फल ले चलते हैं।
इसके बाद वो दोनों वहां से बहुत से फल तोड़ लेते हैं।
जल्दी करो भाई, अब ये फल हमारे लिए काफी है, जल्दी से यहाँ से निकलते हैं।
अपने बच्चों के साथ इतने सारे फल देखकर रानी चिड़िया बहुत खुश हो जाती है।
देखा बच्चों, मेरे दोस्तों ने तुम्हें कितने सारे फल दिए हैं। मैं तुमसे कहती थी कि मेरे दोस्त मुसीबत में मेरी मदद जरूर करेंगे। मम्मा, आप दिल की बहुत अच्छी हैं, इसीलिए सब पर विश्वास कर लेती हैं। आपकी बात सच नहीं बल्कि मेरी बात सच निकली। मुश्किल में आपके किसी भी दोस्त ने हमारी मदद नहीं की। मम्मा, आपका और हमारा खून का रिश्ता है, इसीलिए हम एक दूसरे की तकलीफ बर्दाश्त नहीं कर सकते। इसीलिए मैं और भाई अपनी जान खतरे में डालकर चीलों के इलाके से आपके लिए फल लेकर आए हैं। हाँ मम्मा, लाली बिल्कुल ठीक कह रही है। हम वाकई ये फल चीलों के इलाके से लाए हैं, क्योंकि हम आपको भूख पर नहीं देख सकते थे।
अपने बच्चों की बातें सुनकर रानी को बहुत दुख होता है।
मेरे बच्चों, मुझे माफ कर दो, मैंने तुम दोनों की एक नहीं सुनी और तुम्हें हमेशा बच्चा समझा, मगर तुम अब बहुत बड़े हो चुके हो। मगर तुम दोनों अब अच्छा बुरा अच्छे से समझ सकते हो। अब मेरी आंखें खुल गई हैं और हमेशा परायों से ज्यादा अपनों को अहमियत देनी चाहिए। आगे से मैं आप दोनों का कहना जरूर मानूंगी। प्यारे दोस्तों, अगर कहानी पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें।